दोस्तो इस वड़े में हम बात करने वारे हैं च्छै ऐसे लोगों के बारे में जिन से आपको कभी भी एडवाइस यानि के मशवरा नहीं लेना चाहिए ऐसे च्छै लोगों से मशवरा लेने से खावक किसी प्लान को कंप्लीट करने के लिए या फिर किसी सब्जेक्ट में इंप्रूब्मेंट लाने के लिए या फिर अपने स्टैंडर्ड को रेस करने के लिए अपने मेयार को बलंद करने के लिए खाव किसी भी काम के लिए मशवारा लेने से क्योंकि ऐसे 6 लोगों से मशवारा लेने से वो काम आपका incomplete के रहे जाएगा ना मुकंमल और unsuccessful होके रहे जाएंगे क्योंकि दोस्तों ऐसे च्छै लोग कभी सही मश्वारा नहीं दे सकते कभी सही एडवाइस नहीं दे सकते जानेंगे इस वीडियो में क्यों च्छै लोग कोन है मुकामल जाने के लिए वीडियो में तक बने रहे हैं वीडियो को शुरू करने से फिल एक तरखास कि वीडियो पसंद आये तो दिल से लाइक कर दे अगर चैनल पर चैनल को सब्सकाइब कर ले और साथ में प्रेस कर दे बेल आइकन को So let's explore Number 1 कभी ऐसे बंदे से मश्वारा मतलो जो कि किसी काम में मस्रूफ हो किसी काम में बीजी हो क्योंकि अगर आप ऐसे बंदे से मश्वारा लेंगे तो आपको सही मश्वारा ने दे पाएगा क्योंकि वो अपने काम में मस्रूफियत की बिना पर उसका एटेंशन और ध्यान पुरी तरह कैसे अपने काम में लगा रहेगा और apparently पता चलता है कि ऐसे बंदे के अंदर किसी को एडवाईज या फिर मशवारा देने की capacity, ability यानि के सलायात नहीं होती नमबर तीन जैलस यानि के हासिद यानि के हसद करने वाला जलने वाला जो आप से हसद करने वाला बंदा हो उससे आप कभी भी मशवारा मतलो क्योंकि ऐसा बंदा आपके लिए बिगार तो पसंद करेगा कभी सुधार पसंद नहीं करेगा यानि के ऐसा बंदा जो के जैलस हो कभी नहीं चाहेगा कि उसके एडवाइस से मशवारा से आपके काम इंप्रूब्मेंट आए और आप नेक्स टाइम में अपने फ्यूचर में सकसेज गैन कर पाओ हासिल कर पाओ तो दोस्तो है तीसरा बंदा है जो के जैलस हो हासि तो उससे कभी भी मशवारा मतलो क्योंके अगर आप ऐसे बंदे से मशवारा लेंगे तो आपको मिसलिट करेगा गुम्रा करके रख देगा नमबर तर ऐसा बंदा जिसके दिल में फियर अफ़ गॉड नहों अलला का खौफ नहों खौफ खुदा नहों और जिस दिल में नहीं हो उस बंदे से कभी भी मशवारा मतलो क्योंके वह आपको ऐसा भी मसवारा दे सकता है जो आपकी आखिरत को खराब करके रख दे क्योंकि जो बंदा अल्ला का खौफ नहीं रखता वो आखिरत के मनाजिल से भी खौफ नहीं रखता वो किसी तरह का भी मश्वरा दे करके आपको सही रास्ते से हटा सकता है नमबर पाच ऐसा बंदा जो के स्कैर्ड हो यानि के खौफ सदा हो जिसके दिल में डर बस गया हो या फिर आप कह सकते हो कि जिस बंदे के अंदर डिप्रेशन हो उससे कभी भी मश्वरा मतलू क्योंकि वह खुद अपने ही जान का वबाल बनके रह चुका है ऐसे बंदे से कभी भी मश्वरा मतलू क्योंकि वह आपको कभी भी सही मश्वरा नहीं दे सकता क्योंकि ऐसी सिचुएशन और पोजिशन में उस वक्त उसकी आलत होती है तो वह आपको सही और बैतर मश्वरा नहीं दे सकता क्योंकि ये सलायत छीन जाती है और number 6 जो बंदा बहुछ जदा भूगा हो चाहे वो poverty की वज़ा से हो या फिर किसी necessity की वज़ा से या नि के गरीबी की वज़ा से हो या फिर जरूरत के त SS बंदा भूगा हो ऐसे बंदों से कभी शुरा मतलोग चाहे वो कितना ही समझदर और intellectual अकलमद क्यों नहीं हो क्योंकि दोस्तों जो बंदा भूका हूँ आपको सही मशवरा नहीं दे सकता उसके अंदर यह ability और सलाययत और काबिलियत उस वक नहीं रहती कि वो आपको सही direction पर ले जाए